रीमा और रामू गर्मियों के मौसम में कहीं घूमने जाने का प्लैन बना रहे थे बहुत सोचने पर भी उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इन गर्मियों में घूमने के लिए कहा जाए तब ही रीमा कहती है एजी हम का कह रहे हैं कि इस बार गर्मियों की छुट्टियों में क्यों नहीं लता दीदी के गाउ धरमपूर चले अरे हाँ यह तो तुमने बहुत अच्छा एडिया दिया फिर रीमा और रामू लता के घर धरमपूर के लिए निकल जाते हैं गाउ पहुच कर बस से उतर कर दोनों पैदल लता की घर की तरफ बढ़ते हैं सुनो रीमा हम तुमको पहले ही बता देते हैं तुम बेवज़ा जादा बकर-बकर मत करना ठीक है ना तुम्हारी यादत बहुत बुरी है बेफजूल की बाते करने की हमारा बोलना अगर तुम्हें इतना ही बुरा लगता है तो अपने लिए गुंगी बीवी काहे नहीं ले आए बढ़े आए हमें सिखाने वाले पहले ये खुदी बोलने की तमीज तो सीख लो लीमा और रामू में दिन बर ऐसी चोटी मोटी नोग जोग होती ही रहती थी फिर दोनों लता के घर पहुँच जाते हैं और दर्वाजा खट-कटाते हैं दर्वाजा लता खोलती है अपने भाईया और भाबी को इतने दिनों बाद देकर लता बहत खोश हो जाती है अरे भाईया भाबी आपने तो हमको चौका ही दिया आईए आईए हम बता नहीं सकते हैं हमको कितनी खुशी हो रही है लता और उसका पती श्याम पड़े प्यार से अपने भाईया भाबी का सतकार करते हैं इसके बाद रात का समय होने आया था तो वो सब खाना खाकर सो जाते हैं दूसरे दिन सुभा रीमा और रामू गाउ की सेर के लिए निकले ही होते हैं तब ही लता उन्हें आवाज लगाती है थोड़ा रुकिये तो भाईया भाबी का हुआ जी जी आप दोनों गाव गूमने जा रही हैं तो हम आपको एक बात बता देते हैं हमरे घर से कुछी दूरी में एक बड़ा सा इमली का पेड़ है उस पेड़ की तरफ बिलकुत मत जाईएगा का है ना कि उस पेड़ में चुड़ैल रहती है अरे तुम चिंता ना ही करो बहना जब हमरे संग एक इतनी खतरनाक चुड़ैल है तु उपेड़ की चुड़ैल हमरे का बिगाड़ देगी का कहा तुमने ज़र फिर से कहना तो तुम हमको चुड़ैल कह रहे हो अरे नहीं नहीं भागयवान हम तुमको चुड़ैल कैसे बोल सकते है हमरी तिनी हिम्मत कहा हम तो कह रहे थी कि हमरी रीमा तो अपसरा दिखती है अपसरा रामु मन में कहता है असली चुड़ेल तो हमरी बीवी है, कितना भी धीरे धीरे बोलो, ऐसी बाते इको तुरंथी सुनाई दे जाती है तुम ज़रा से चिंता ना करो जीजी, हम उदर ना ही जाएंगे फिर रीमा और रामू दोनों सेर पर निकल जाते है का तुम हमको दिन बर चुड़ेल केरते रहते हो, किसी दिन जब हम सच में चुड़ेल बन जाएंगे ना, तब तुम का समझ में आएगा उ तो तुम अभी भी हो ऐसी ही नोग जोग करते करते कब रामू और रीमा उस इमली के पेर के पास पहुँच जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता उस इमली के पेर पर बहुत सारी डरावनी गुड़ियां लटकी हुई थी जब अचानक रीमा और रामू की नजर उस पेर पर पड़ती है, तो दोनों बेहट डर जाते हैं ई का तुम यह हमें कहां ले आए, तुम्हें याद नहीं, जीजी ने यहां आने के लिए हमें मना किया था यह सब तुम्हें कारण हुआ है, अरे तुम्हें बगबग के कारण हम हमेशा ऐसी ही परिशान में फ़स जाते हैं हानी तो कुछ अन हो नी हो, उसके पहले यहां से चल्दी चलो फटा फट से फिर रीमा और रामू वहां से जाने लगते हैं, तब ही रीमा पलट कर उस पेड को देखती है उस पेड से एक लाल रोशनी निकलकर रीमा के अंदर चली जाती है, फिर रीमा की आँखे लाल हो जाती है, रीमा पूरे रास्ते रामू से एक शब बात भी नहीं करती लगता है तुम हमरी बात का बुरा मान गई अरे यी का चमतकार है कि तुम्रे मुसे एक शब भी नहीं निकल रहा फिर रीमा और रामू घर वापस आ जाते हैं पूरे दिन रीमा चुप-चुप सी रहती है जब सब लोग साथ में बैट कर बाते कर रहे थे उस समय भी रीमा कमरे में जाकर सो जाती है फिर ऐसे ही करते करते रात हो जाती है रीमा और रामू दोनों सो रहे होते हैं तब ही आधी रात में दो बजे रीमा की आँखे खुलती है रीमा की आँखे पूरी लाल थी रीमा उठती है और कमरे से निकल कर उस पेड़ के पास चली जाती है कुछ देर बाद रामू की नीन खुलती है और वो देखता है कि रीमा कमरे में नहीं है वो उसे पूरे घर में ढूनता है लेकिन रीमा उसे कहीं नहीं मिलती वे परिशान हो जाता है और अपनी दीदी का कमरा खट-कट आता है अरे दरवाजा खोलो दीदी रीमा कमरे में नहीं है मैंने उसे पूरे घर में ढूंडा वो कहीं नहीं दिख रही रामू की आवाज सुनका लता और श्याम दोनों कमरे से बहार आते हैं एका कह रहे हो रामू रीमा अधी रात में कहां चली गई परिशान मत हो रीमा घर में ही होगी अरे वो घर में नहीं है हम उसे पूरे घर में ढूंड चुके हैं भाई तब ही घर के बाहर से बेहर डराबनी आवाज आती है तब लता श्याम और रामू उसी आवाज के पीछे बागते हैं वो लोग आवाज का पीछा करते करते उस इमली के पेर तक पहुचते हैं तो वो लोग देखते हैं कि रीमा पेर पर उल्टी लटकी हुई है रीमा बेहद ही डराबनी दिख रही थी उसके नाखुन बेहद लंबे आखे लाल और बाल खुले हुए थे हाई रे हाई एका हो गया हमनी रीमा को अरे इतो सच्मु चुडायल बन गई रे बचाओ रे बचाओ मेरी बीवी का कोई तो बचा लो रे कारी चुडायल तुमने रीमा को कहे अपने बस में कर लिया है उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है मैं रीमा को मार डालूँगी और उसकी रूख अपने कबजे में कर लूँगी इससे मेरी शक्ती और बढ़ जाएगी नहीं नहीं मेरी रीमा को कचु मत करो अरे तुम चाहो तो इसके बदले हमरी जान ले लो पर हमरी रीमा को छोड़ दो अरे तुम जो बोलोगी ना हम उख करने को तयार हूँ तो फेरा तू भी मर अरे हम खुशी खुशी अपनी रीमा के लिए जान दे दूँगा लेकिन हम तुम से जानना चाहता हूँ क्या आखिर तुम इस पेड़ में आई कई से का हुआ तो तुमारे साथ मरने से पहले क्यों तुम लोग को मारना चाहती हो भाई चुड़ैल रोने लगती है और रोते-रोते कहती है एक तुम हो जो अपनी पत्नी के लिए अपनी जान देने को भी तयार हो एक हमरा पती था जिसने हमें मार कर इस पेड़ के नीचे गार दिया तब से हमारी आत्मा इस पेड़ में फस गई है और तड़प रही है जबकि हम तो उनको अपनी जान से भी जादा प्यार करते थे उसने हम को धोका दिया और हम को मार डाला देखो हम तुम से वादा करते हैं हम तुमरे पती को उसके पाप की सजा दिलाएंगे और तुमका इंसाफ भी उर राक्षस को हम जेल पहुचाएंगे उस राक्षस के कारण तुमारी आत्मा कहे तरपे हम तुमारी आत्मा को मुक्ति दिलाएंगे लेकिन उसके लिए पहले तुम्हें हमारी मदद करनी होगी तुम्हें बताना होगा कि तुम्रा पती कौन है और कहां रहता है फिर वो चुड़ेल अपनी आप बीती रामू को बताती है साथ ही ये भी बताती है कि उसके पती का नाम क्या है और वो कहां रहता है हम तुम्रे आगे हां चोड़ते हैं तुम हमरी रीमा को हम अपना वादा निभाएंगे, तुम्हें इंसाफ जरूर दिलाएंगे। फिर चुड़ैल रीमा के शरीर में से निकल जाती है। हम सभी इंसान भूत के नाम से कापने लगते हैं। पर कभी हम ये नहीं सोचते कि आखिर वे क्यों भटक रहे हैं। उनके भटकने के बीचे कोई न कोई कारर तो जरूर होगा। ये भटकती हुई रूहें भी कितनी तकलीफ में होती हैं। उनकी तकलीफ तो कोई समझ ही नहीं पाता। फिर रामू अपने वादे के मुताबिक उस चुड़ैल के पती को खोज निकालता है। और फिर पुलिस को भी उस पेड़ के नीचे दबे उस चुड़ैल के कंकाल को दिखाता है। जिससे उसके पती का जुर्म साबित हो जाता है। और उसे उम्रकैत की सजा होती है। जिससे उस चुड़ैल को इंसाफ मिल जाता है। उसके बाद रीमा और रामू पूरे रीती रिवास के साथ उस चुडैल के कंकाल का अंतिम संस्कार कर देते हैं, जिससे उसकी आत्मा को मुक्ती मिल जाती है.